दोस्तों नमस्कार, आज मैं आपको बताने वाला हूँ मछली आसन। इस आसन की एक विशेषता यह है दोस्तों कि आप इस आसन को लगा करके पानी के ऊपर घंटों तक आप लेटे रह सकते हैं बिना तैरे हुए। और किस प्रकार से इसे करना है मैं सारी विधि आपको अपने इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। चलिए दोस्तों बने रहिए हमारे वीडियो में और पूरा वीडियो देखना ताकि आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप समझ में आए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
सबसे पहले श्वासन की स्थिति में लेट जाएँ। अब बाएँ पैर को दाहिनी जांघ पर और दाहिने पैर को बाईं जांघ पर रखें। यह आपका पूर्ण विश्राम आसन कहलाया। अब धीरे धीरे पीठ के भाग को ऊपर उठाएँ, जिससे शरीर का वजन सिर एवं नितंब पर पड़े। अब दोनों हाथों से पंजों के अंगूठे पकड़ लें इस प्रकार से। इस स्थिति में आप काफ़ी देर रह सकते हैं, परंतु शुरू में आठ से दस सेकंड ही करें, क्योंकि ज़्यादा देर आप करेंगे तो आपकी गर्दन में दर्द हो सकता है या मोच आ सकती है। इसलिए आप इसका अभ्यास धीरे धीरे करें। स्टेमिना जब आपका बढ़ता जाएगा धीरे धीरे, तब आप इसे ज़्यादा देर तक कर सकते हैं। इसको करते वक्त आपका ध्यान अनाहत चक्र पर होना चाहिए, जो कि आपका ठीक हृदय के नीचे होता है, या ये कह लें कि आपका ध्यान श्वास पर होना चाहिए। श्वास क्रम आपका पूर्ण आसन पर गहरी श्वास लें। तीन से पाँच मिनट तक इस आसन को करें। अब दोस्तों मैं इसके आपको लाभ बता देता हूँ। यह आसन बवासीर, खूनी हो या दाहयुक्त हो, ठीक करता है। हृदय को बल मिलता है, फेफड़े मजबूत होते हैं। श्वास संबंधी रोगों के लिए यह हितकर औषधि जैसा है। कब्ज दूर कर भूख बढ़ाता है, आलस्य दूर करता है, मेरुदंड, कमर, पीठ एवं जांघों की मांसपेशियों को मजबूत करता है। ग्रीवा में तनाव पड़ने के कारण गल ग्रंथि को लाभ पहुंचाता है। सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस में बहुत आराम मिलता है। थायराइड ग्रंथि को ठीक करता है। दोस्तों शीर्षासन और सर्वांगासन के बाद यह आसन करने से विकार समाप्त होते हैं एवं पूर्व में किए गए आसनों के लाभ में वृद्धि होती है। दोस्तों मेरुदंड व पीठ दर्द के रोगी, हृदय रोगी, गर्भवती महिलाएँ व हर्निया के रोगी इस आसन को शारीरिक अवस्था का ध्यान रखकर क्रम पूर्वक करें, अन्यथा इससे आपको लाभ के बजाय नुकसान भी हो सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।